हेलो फ्रेंट्स नमस्कार आज की वीडियो में मैं आपको हाफ कॉलर की कटिंग और स्टीचिंग बता रहे हूं तो फ्रेंट्स इस टॉपिक पर मैंने वीडियो तो पहले से बना रखा है लेकिन उस वीडियो में मैंने कॉलर को स्टीच करना नहीं बताया है तो आपके बहु कट कैसे करेंगे आपके सूट का गला कितना भी छोटा है तो उसमें आपको 9 इंच की लंबाई की कॉलर तो रखनी है लेकिन आपका गला बड़ा है तो उसमें आप गले के according कॉलर रखेंगे उसकी लंबाई फिक्स नहीं है तो देखो मैं 11 इंच की कॉलर कट कर रही हूं तो 11 इंच पर आपको इस तरीके से सीधा निशान लगाना है और आपको कॉलर को चोड़ा कितना रखना है तो देखो आपको कॉलर को चोड़ा ज्यादा नहीं रखना है आपको 2 इंच पर निशान लगाना है तो 2 इंच पर आपको इस तरीके से निशान लगाना है आपको बुकरम को इस तरीके से फोल्ड करना ए, डबल फोल्ड करके फिर आपको कॉलर की यह पे सेफ देनी है, आप कॉलर को यहां से सीधा रखेंगे तो उसकी सेफ है वो अच्छी नहीं आएगी, और दिखने में भी कॉलर है वो बहुत बेकार लेगेगी, तो आपको कॉलर की सेफ गुलाई में देनी है जिससे कि आपके कुर्टे का लोक है वो और भी अच्छा लगे तो इस तरीके से आपको गुलाई से कोलर बनानी है तो देखो मैंने ये निशान लगा दिया है और इसी निशान से मैं इसको कट कर दूँगी तो आपको कुलर को कटिंग इस तरीके से करना है तो देखो इसको हम सीधा करके देखेंगे ये कोलर है हमारी एकदम फिनीसिंग के साथ कटके रेडी हो गई अब इसको हम जोइंट कैसे करेंगे आपको कुर्ते का कपड़ा लेना है और कपड़े की लंबाई रखनी है इस कॉलर से हम कपड़े का नाप कर लेंगे थोड़ी सी जादा रखनी है इस कॉलर से कम नहीं रखनी है कपड़े की लंबाई और कपड़े को डवल फोल्ड ही रख चोटी चोटी शलाई लगानी है, तो मैं आपको इस कॉलर पर शलाई लगा के और कॉलर को गले में इस्टीच करके आपको बताती हूं, तो कॉलर को इस्टीच हम इस गले में करेंगे, यह पुर्ते का गला बना के मैंने पहले से ही रैडी कर रखा है, और देखो इसका गला है वो भी कितनी सफाई के साथ बना हुआ है इसमें अब हम कॉलर को इस्टीज करेंगे तो आपको इस तरीके से सूट के कपड़े को रखना है और उपर से हमने यह जो बुकरम की कॉलर कट की है इसको रखना है और कपड़े का मार्जन कम से कम आपको नीचे की साइड में आदा यहीं सिलना है और फिर इस पर यहां पर इसके बगल बगल आपको शिलाई लगानी है शिलाई को ज्यादा बुक्रम पर नहीं चड़ाना है बिल्कुल चोटी-चोटी यहां पर शिलाई लगानी है और यहां से आपको शिलाई इसी तरीके से लगानी है जैसे हमने कॉलर की कटिंग किये मशीन को दीरे-दीरे चलाकर इसी तरीके से गोलाई में यहां पर शिलाई लगानी है हमारा यह उपर की शायड में एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है इसको कट करना है और अब यहां पर छोटे-छोटे कट लगाने जगा जगा पर जिससे हम कॉलर को पलतेंगे तो उसमें कहीं भी जोल या फिर लूजिंग नहीं आए और इस तरीके से कॉलर को सीधा करना है और शीधा करके आप हाथ से देखेंगे हमारे बुकरम की पट्टी है वो कहां तक आ रही है ? यहां तक तो हम यही पर शिलाई लगा देंगे यहां से दोनों कपड़ों को बरावर रखना है इस तरीके से कोई भी कपड़ा छोटा या बड़ा नहीं करना है नहीं तो आपकी कॉलर है वो दिखने में बहुत बेकार लगेगी तो यह नीचे में एक शीदी शिलाई लगा दिये अब हम कॉलर पर उपर की साइड में शिलाई लगाएंगे जिससे की कॉलर है वो उपर की साइड में उबरी हुई दखाई नहीं देगी तो इस शिलाई को हम कॉलर में अच्छा लोक लाने के लिए लगाते हैं यह शिलाई यहां पर जरूरी भी नहीं है पर आपको अच्छी लगे तो आप यह शिलाई लगाएं नहीं तो आप नहीं भी लगाएं तो कोई परेशानी नहीं है तो अब हम इस कॉलर को इस तरीके से डवल फोल्ड करेंगे डवल फोल्ड करके यहां पर हम कट लगाएंगे और चौक से भी निशान लगा लेंगे जिससे कि हम कॉलर कुड़ते में इस्तीच करें तो कोई भी इससा बड़ा या छोटा नहीं हो और यहां पर भी हम छोटे-छोटे कट लगा देंगे तो अब मैं आपको इस गले में कॉलर को इस्तीच करके बता रही हैं तो आपको बैक वाले पायट को इस तरीके से पकड़ना है सोल्डर से सोल्डर को मिलाना है और यहां पर इसका बीच सेंटर का नाप करना है और चोक से निशान लगाना है जहां पर भी हमारा बीच सेंटर आए उसका और फिर कुड़ते को इस तरीके से रख लेना है यह हमारी कॉलर का सेंटर है और यह यहां पर कुड़ते का सेंटर है बैक पायट का और इसको इस तरीके से पकड़ना है और यहां से नापते हुए गले की तरफ जाना है और यहां पर हमारी कॉलर यह फिक्स आ रही है तो यहीं से हम सिलाई को चलाना इस्टार्ट करेंगे यहां से सिलाई को पहले आपको लॉक करना है जिससे की सिलाई हमारी निकले नहीं सिलाई इसके बिल्कुल कॉर्णर पर लगानी है अगर हम अपने कुर्टे में इस तरीके से कॉलर इस्टीज करेंगे तो कभी भी कोई कमी नहीं होगी तो देखो इसका सेंटर है वो भी एक जगा पर है ये कुड़ते का सेंटर है और ये कॉलर का सेंटर है और आप शिलाई को यहां से द्यान से चलाएं कहीं भी इस कपड़े में जोलिया फिर लूजिंग नहीं आए और यहां पर शिलाई को लॉग करना है और देखिए सिर्फ एक सिलाई से हमारी कॉलर है यह इस्टीच हो गई है और देखिए कितनी फिनी सिंग के साथ ही हमारी कॉलर बनके रेडी हुई है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद भी कोई प्रावलम आ रही है तो आप कमेंट में मुझे जरूर बताएं जिससे कि मैं आपको दुबारा से समझा सकूं और सही से बता सकूं